जी Microsoft PowerPoint 2010 के अंदर हमारे पास स्क्रोल बार्स होते हैं अब हम देखते हैं कि स्क्रोल बार्स का क्या फंक्शन होता है और हम किस तरह उनको इस्तिमाल करते हैं स्क्रोल बार्स सबसे पहले आपके प्रेजंटेशन विंडो के अंदर होते हैं एक होरिसॉंटल होता है और दूसरा वर्टिकल होता है आप यहां देख सकते हैं कि दाइन जाने आपको उपर का तीर का निशान और नीचे का तीर का निशान नजर आ रहा है और इसकी बीच में यह चोटा सा रेक्टैंगल है अगर आप स्क्रोल करना चाहते हैं यह यूज होता है स्क्रोल करने के लिए अगर आप स्क्रोल करना चाहते हैं तो आप इसके उपर क्लिक करते हुए नीचे लेके जाएं अपने माउस करसर को तो आप देखेंगे कि आप स्लाइड के अंदर मूव करते जा इसी तरह अगर आप थोड़ा सा और फास्ट करना चाहते हैं तो आप यहां पर जो स्कोल बार का जो रेक्टेंगल उसके नीचे का जो हिस्सा है वहां पर राट कर क्लिक किजिए तो देखेंगे कि यह मूव करेगा प्रेजंटेशन के अंदर से इसी तरह आपका जो दूसरा स्कोल बार का जो हिस्सा है वो है नीचे जो है यह नजर आ रहा है इसके अंदर अगर आप मूव करना चाहें तो इसी तरह मूव कर सकते हैं तो यह है माइक्रोसॉफ्ट पाउरपॉरइट 2010 के अंदर स्क्रोल बार्स और उनको इस्तेमाल करने का तरिक्वा